हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CRPC की धारा 19 के बारे में। यदि आप CRPC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको CRPC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CRPC की धारा 19 के बारे में। ये कहती है महानगर मजिस्ट्रेटों का अधीनस्थ होना, यानी कि महानगर मजिस्ट्रेट जो है वो किसके अधीनस्थ होंगे, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो पॉइंट नंबर एक दिया है इसमें, मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट और प्रत्येक अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट जो है वो सेशन न्यायालय के अधीनस्थ होंगे। यानी कि मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट और अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट ये दोनों जो है ये अधीनस्थ होंगे। किसके अधीनस्थ होंगे? ये ये सेशन न्यायालय के अधीनस्थ होंगे। और प्रत्येक अन्य महानगर मजिस्ट्रेट सेशन न्यायालय के साधारण नियंत्रण में रहते हुए मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के अधीनस्थ होगा। यानी कि जो अन्य महानगर मजिस्ट्रेट हैं वो सारे के सारे मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के अंतर्गत आएंगे और उनके अधीनस्थ होकर के कार्य करेंगे। ये कहती है CRPC की धारा 19 पॉइंट नंबर एक। पॉइंट नंबर दो कहता है उच्च न्यायालय। अब उच्च न्यायालय क्या कर सकेगा? उच्च न्यायालय इस संहिता के प्रयोजन के लिए परिनिश्चित कर सकेगा, यानी कि वो ऐसा निश्चय कर सकेगा, High Court ऐसा निश्चय कर सकेगा कि अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट किस विस्तार तक यदि कोई हो मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के अधीनस्थ होगा। यानी कि High Court ये बता सकेगा कि जो अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट है वो मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के कितने विस्तार तक काम कर सकेगा या उसके कितने नियंत्रण में वह रहेगा। पॉइंट नंबर तीन देखते हैं, मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट महानगर मजिस्ट्रेट के कार्य के वितरण के बारे में और अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के कार्य के आवंटन के बारे में समय समय पर इस संहिता से संगत नियम बना सकेगा या विशेष आदेश दे सकेगा। यानी कि मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट जो है वो महानगर मजिस्ट्रेट के बारे में नियम बना सकेगा और अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट के आवंटन के बारे में नियम बना सकेगा, लेकिन वो इस संहिता से संगत होने चाहिए, यानी कि CRPC 1973 के अंतर्गत आने चाहिए। यदि इससे बाहर यदि कोई नियम बनाए जाते हैं तो वो इस संहिता के अंतर्गत नहीं माने जाएंगे। इस प्रकार से बताया CRPC की धारा 19 तीन में। धारा 228 एक के अधीन यदि कोई मामला सेशन न्यायालय की राय में अनन्यतः सेशन न्यायालय द्वारा विचारणीय नहीं है तो वह ऐसे मामले के विचारण के लिए मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को या मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट को अंतरित करेगा और ऐसे अंतरित किए गए मामलों पर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट विचारण करेगा। वह ऐसे किसी मामले को जो सेशन न्यायालय से दिया गया है विचारण के लिए, ऐसे किसी मामले को वह किसी अन्य न्याय न्यायालय में यानी कि उनके अधीनस्थ न्यायालयों में अंतरित नहीं कर सकेंगे और ऐसे मामलों को किसी अन्य अधीनस्थ न्यायालय को नहीं भेज सकेंगे। इस प्रकार से हमने आज अध्ययन किया सीआरपीसी की धारा 19। यदि आप सीआरपीसी और आर सीआरपीसी एवं आईपीसी का पूरी की पूरी आईपीसी का और पूरी की पूरी सीआरपीसी का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर पूरी की पूरी सीआरपीसी और पूरी की पूरी आईपीसी यहां से आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।